हेलो एवरिवान तोड़े वी बिल सॉल्ट फ्रम कोर्शन नम्म फाइप एक्सराइज फिप्टीन ए क्लास सेविंथ आरेस अग्वाल में इससे पहले वाले वीडियो में हम इसका इंटूडेक्शन और कोर्शन बंटू फोर तक अपलोट कर चुके हैं जिसका लिंक आपको ड एक ट्रैंगिल एक ट्रैंगिल दे रखा है उसमें एक एक्टीट एंगिल की भलज़ी रखी है 36 find the other हमें other acute angle find करना है कैसे होगा क्या दिमाग में आता है चलो पहले तो जूदी रखा है लिख लो one angle या first angle आपको भी लिख सकते हो 1 angle हमें given है 1 acute angle is given 36 degree अधर पूचा अधर acute angle तो कैसा triangle रखा वी? यह right triangle right triangle का मतलब ऐसा triangle जिसका एक angle क्या हो 90 degree तो दूसरा angle हमें 90 degree तो second angle या other angle कुछ भी लिखा हो आप उसे कुछ परक नहीं है second भी लिख 15 फार्स second 2 तरड ऐसे लिख सकते हो other angle क्या हो गया, other angle is 90 degree, तो other active angle पूछा है, other acute क्यों लिखा है, क्योंकि एक तो right angle हो गया, बाकी दोना acute angle, तो क्या लगा दो, angle sum property, we know that the sum of all interior angle of a triangle is 180, यानि कि 90 plus 36 plus other acute angle, या या लिखो, तो लिखो, 90 plus 36 plus, इतो right angle होगे, other acute angle, या third angle ऐसी भी लिख सकते हैं, other acute angle, इन तीनों का sum हो जाएगा, 180, क्योंकि प्रापट्री है, angle sum property, किसी भी triangle के तीनों एंगल का sum हमेशा क्या होता है, 180, तो आमनों बही यूज कर ली, 90 plus 36 हितना होगा, 126 plus other acute angle is equal 180, तो निकला है यहां से, other acute angle, क्यों बहुता है, 90 करना 90 दे रखा है, right angle का अंदर 90 होता है, sorry है न, वो 90 दे रखा है, तो हमें acute angle find करना खाली, other acute angle is 180 minus 126, 54 हुआ, 54 डिगरी आगे, 54 इस दा answer, आप इसको चाहते हैं, यहां से बहुता है, other acute angle is 90 minus, 90 में से भी मैनस कर सकते हैं, क्यों क्योंकि right angle triangle है, right angle triangle में एक angle 90 दिगरी और वाक्की दोना angle का सम क्यों होता है, 90 दिगरी, तो एक माल में तो दूसरा 90 minus 30 is 54, ऐसी भी कर सकते हो, लेकिन आप लोग ऐसी कर लेना, कोई देख कर नहीं, now next question number 6, question 6 is, the acute angle of a right triangle, फिर वोई आग राइट triangle, यानि कि एक angle तो 90 दिगरी हो गया, तो दो acute अचिए, वो find करने होंगा, मैं देखते हैं, are in ratio 2 is to 1, find each of these angles, तो आप समझेगे हैं, है ना, क्या दिरका है, ratio between two acute angles, इन ही right angle triangle, 2 is to 1, ठीक है, यह n काँ से लगा दिया, ratio between two acute angles is 2 is to 1, और कैसा triangle है, right angle triangle, तो लिख सकते हो, in right angle triangle, या right triangle, the sum of both, या two acute angles is 90 degree, मैं लिख यह उपर जो बता रहा था ना, उस तरीके से कर दूँँ इसको, चैनि कि इन दोना angle का sum 90 degree होगा, angle sum property जरूबत नहीं है, इसको भी हम दो तरीके से कर सकते हैं, बैसे angle मालनेंगे, 2x, x और 3rd के आवगा 90 degree, 2x, plus x, plus 90 equal to 180, तो x value नकालनेगे, इसकी जरूबत नहीं है, इस language से काम हो गया, अब जब हमने यह भी बताया है, जब कभी भी कोई भी चीज ratio में दे रखी हो, तो भी मानने लेते हैं, उसके साथ same variable लगा देते हैं, तो अब मानेंगे, let the acute angles are 2x, and 1x, 1x का अंतलाब x degree, तो भी लिखने वाला हों में, let acute angles are 2x degree, और 1x, 1x का अंतलाब x degree, तो इन दोनों का sum कितना होगा, यह हमने उपर लिखती है, right angle, triangle में क्या होता है, sum of 2 acute angles is 90 degree, यानिकि 2x plus, यानिकि this implies, 2x plus x is 90 degree, तो 2x, x कितना हो गया, 3x is 90 degree, तो value of x 3 से 90, 30 times cancel, तो यह x की value इंपलाई, तो first acute angle क्या है, 2x, यह लिखतो, first x लिखता हमाई, first acute angle, is equal to 2 into x, 2 into 30 का अंतलाब, 60 degree हो गया, ओके, और second acute angle क्या होगा, second acute angle is x है, only, 30 degree, तो angle आगे 60 and 30, यह लिखती है, ओके, clear, तो यह रहा आपका question number 6, और मुझे उम्मीदा, आपको अच्छे सवन्य भी आगया होगा होगा है, कूर दिख्या, ओके, now next question number 7, and the question 7 is, one of the angles of a triangle is 100 degree, triangle दिरखा है, उसका एक angle की measurement दिरखी है, यह 100 degree, तो first angle है, one angle ऐसी लिख लो, first angle is 100 degree, यह दिरखा हमने लिख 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 लिया, one angle, first angle है, पुछ भी लिख सकतो, and the other two angles are equal, तो वाक्ती जो दोनो angle हैं, वो equal हैं, तो find each of the equal angle, तो हमें जो दोनो equal angle हैं, उसका measure find करना है, कि वो कितने degree का angle होगा, ओके, तो क्या करें, जब equal हैं, हमने मान लिया, कि measure of each equal angle is x degree, let measure of each equal angles is x degree, तो दूसरा भी x है, तीसरा भी x को भी दोनों equal दे रखे हैं, अब भी angleism property भी, x first angle plus second angle plus third angle is equal to 180, तो लिखना चाहो, लिखलो, we know that, sum of all angles of a triangle, is 180 degree होता है, तो बस first angle यानि कि वो 100 दे रखा है, second angle और third angle दोनों equal हैं, वो xx माल लिया, तो ओर लिखना अब 40 degree आजागा अगा अगा अगा, हैं, तो 2x is equal to 80, आप दो 2 से divide करेंगे, तो x is equal किसके आजाएगा, 2 से 80, 40 times cancel, तो x की value आगई 40, और x क्या था, major of each equal angle, यानि कि बाकी दोनों angle, कितने कितनी degree के होंगे, 40 degree के, तो लिखस दोगे, major of both each equal angle, major of each equal angle, 8 equal 40 degree, यानि कि बाकी दोनों angle, 40 degree, 40 degree के होंगे, तो की चलियर, नव नेस्ट, क्यूर नम्मर 8, and the question number 8 is, each of the 2 equal angles, of an isolisis triangle, is twice the third angle, isolisis triangle क्या होता है, figure आपको बनाने की, कोई necessary है नहीं, मैं आपको समझाने दे दे रहा हूं, कि ये दो angle equal होते हैं, अब question में क्या रहा है, ये जो angle है, इस angle के double है, द्वारा सुन लो, each of the 2 equal angles, as of an isolisis triangle, is twice the third angle, यो third angle है, उसके twice है, थर्ड अगिल भी x, और तीनो अगिल का सम, ये हो गया x, तो ये 2x, ये 2x, है ना, अगर हम इसको x मानेंगे, तो ये 2x, और ये दोनों equal होते हैं, ये भी 2x, फिर तीनो अगिल का सम, बनेटी लगा देंगे, ये answer है जाएगा, तो सबस्रिब इसकी कोई यरूत में फिरकर की, लिखोगे, let third angle, be x degree, तो measure of both, equal angle क्या हो, और 2x कोंगी दे रखा है, कि जो equal angle में उसका double है, टू टाइम्स है, तो measure of each equal angle, is equal 2x degree, तो angle हो गए, x, 2x, 2x है ना, फिर हम ये जानते हैं, क्या, x degree, 2x degree, 2x degree, मतलब angle of sum, जो उपर लिखा था मैंने cos, वो आप लिखना चाहले सकते हो, we know that the sum of all angles, और फिर triangle is 180, तो angle का सम लिख रहे हैं, और ये किसके को लिख देंगें, 180, 2x, 2x, 4x, और x, 5x, तो 5x की value आ गई 180, तो इसको हम solve करके, क्या find करेंगे, value of x, 5 to divide 5 और जा, 5 3 तरी जा 15, 5 6 जा, तो x की value हो गई 36, क्या पूचा था इसमें, find the angles of the triangle, हमें तीन angles find निकालने का, 3rd angle क्या था इस degree, तो लोग दो 3rd angle, 3rd angle से मतलब जो equal नहीं है, 3rd angle is 36, और जो equal है, 2 times रहे गए था, 72 72 डिग्री वो हो जाएंगे बात संग माई नहीं आई है ना तो लुग दोगे each equal angle is two times of 36 72 डिग्री तो angles क्या हो गई तो angles are three angles होते है नहीं आप सब्सक्राइब कि दो 72 72 है एंगिल साथ दो एक्वाल एंगिल 72 और थर्ड एंगिल 30 60 डिग्री तो इस आर दा आंसर तो इस आंसर आप कोर्शन नंबर 8 ओके इंटरेस्टिंग कोर्शन है नाओ वी विल शॉल नेस्ट कोर्शन नमर 9 और दा कॉर्शन 9 इस इफ वन एंगिल ओफ ट्राइंगिल इस एक्वाल तू दा सम अब दा अधर तू तो तो देट दा ट्राइंगिल इस राइंगिल ट्राइंगिल तेखिए मतलब क्या है इसमें आप फिका बनाऊं तो ज्याद समझ वाएगा एक ट्राइंगिल दे रखा है ए बी सी इसका एक एंगिल वाकी दोना एंगिल के समके एक्वल हैं तो हमें प्रूब करना है कि वो एंगिल राइंग त्रेंग्ल होगा इसी तर लिए मैंने राइटेंग्ल ट्रेंग्ल बंड़ा है अब ये होगा कैसे पुरूब यह आ तो आप फिल से था जिसे हमने फिल मन ली और नहीं है तो आप फिल बनाने के लितना था सकत시면 इं ट्राइंगील a b c न यह figure बनाने से तो यह हो गया कि हमने यह परूप करती है यह अंगील b ही तो हमने पता हुए लिवसक्ता है प्राइंग e b h b oh राई ट्राइंगil c b h e h usakta है तो कहphonी से क्या होता हैго figure की कोई जरूत्य लुत ही हम लेकら है इं- ट्राइंगिल A, B, C कोई भी एक एंगिल की वैलू किसके एक्वल दे रखी है अगर यसी फिगर को यूज करें तो हमें एंगिल B की वैलू दे रखी है A प्लस C लेकिन मानलो हमें फिगर नहीं है पता थो इना है तब कुछ भी ले सकते हो तो गिविन है कि एंगिल मानलो C है C की वैलू दे रखी है एंगिल A प्लस एंगिल B जो एक एंगिल है बाकी दो एंगिल के सम के इक्वल है यह हमें गिविन है आप यहां एंगिल B ले सकते हो यहां आप एंगिल A ले सकते हो अगर आप एंगिल A लिखोगे तो यहां क्लिकोगे B प्लस C क्योंकि ABC लिए आप PQR, XYZ यह भी आपकी मर्जी है ABC लिए आप PQR लेलो, XYZ लिखलो, कुछ विली सकते हो अगर XYZ लेड़ते हैं तो यहां कुछ विली एंगिल माल सकते हो Y is equal to X plus Z समझ मागी बाद, तो यह C is equal हो गया, अब प्रूब करना है कि यह जो triangle ABC है, राइट अंगिल ट्राइंगिल तो यह figure के लिखना है, तो क्या लिखोगे, हम यह लिखेंगे कि we know that, चोटा सा सवाल है, देखना, we know that, sum of all interior लिखना चाहिए, काई देशे, of angles of a triangle is 180 degree, तो triangle ABC में कौन कौन से अंगिल हुए, अंगिल A plus angle B plus angle C, इसकी value होगी 180, अब equation जो first हमने given था, उससे C की जागए A plus B लिख सकते हैं, और A plus B की जागए C लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, तो A plus B की value put कर दो, ओके, तो A plus B की जागए हम लिख सकते हैं, अंगिल C plus angle C is 180 degree, कहां से आया, यह आब रैकर में लिख दो, यह हमने value put करिये हैं, from equation number 1, equation 1 में A plus B की जागए C हमने put कर दिया, बस हो गए सवाल, C plus C, twice angle C is 180, 2 से divide कर दो, angle C is 180 upon 2, 2 से 90 times cancel, angle C is 90 degree, एक angle की value निकलाई 90 degree, और हमने यह भी पता है, अगर किसी triangle में एक angle 90 degree हो, तो वो triangle कैसा होता है, right triangle, हमने यह प्रूप करना था, कि so that triangle is right angle triangle, this implies, जोंकि C की value 90 degree हो, triangle ABC is a right angle triangle, यह आप खाली इससे चाहो, तो right triangle भी लिख सकते हो, उससे कोई ख़रक नहीं है, right angle triangle, triangle, हो गया प्रूप, तो इस तरह की question में हमने केवल क्या प्रूप करना था, कि एक angle की value, कुछाए A हो, चाहए B हो, C हो, कोई भी एक value 90 degree हो, ABC तो हमने माना, PQR, कुछ भी लिए सकते हैं, तो एक angle 90 degree आना चाहिए, वो आ गया, angle C, और हम यही find कर सकते थे, angle आप चाहो तो angle B और A की find कर सकते थे, इतनी information question में नहीं है, अच्छा question है, question यह दे रखा है, in triangle ABC, क्या दे रखा है, कि angle twice angle A is equal twice angle B is equal six angle C, calculate angle A, B and C, इतनी information हमें दे रखी हैं और यह अच्छा सवाल है, इससे information को लेते हुए, हमें तीनो angle की value find करनी हैं, ओके, चली करते हैं, solution इसका, माल लिया, इसका मतलब क्या है, कि 2 A की value अगर 60 है, तो 3 B वी 60 है, और 6 C वी 60 है, इतनी मतलब है, अरे इस पूरे की value, angle A में 2 से multiple करना जो B है, वो इककल किसके होगा, angle B की value उसके 3 से multiple करना है, और जो angle C है, उसके 6 से multiple करना है, तो हमने माल लिया, सारी की सारी, टीनों की टीनों, X के equal हैं, या K के equal हैं, या Y के equal हैं, या A के equal हैं, कोई भी एक value ले लोगे, तो हमने माल लिया, let, twice angle A is equal, thrice angle B is equal, 6, times of angle 6, C equal to क्या मन लिया, हमने चला, X मन लिया, clear, X degree या खाली X के ख्लोड, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि twice angle A की value किसके equal है, X के, अरे इनको बुल जाओ, तिनों equal हैं, तो A की value क्या हुई, तो angle A is X upon 2, इसको आप दे दीजिए, equation number 1, clear, अब सेम A और C को बुल जाओ, तो thrice B is equal to X है, and thrice angle B is equal to X है, तो इससे angle B की value क्या हो गई, X upon 3, इसको आप second equation दे दीजिए, similarly, 6 angle C is equal to X है, है ना, क्या, 6 angle C is equal to X है, तो angle C की value हो गई, X upon 6 degree, यह हो गई, equation third, अगर किसी तरह X की value find हो जाए, तो X की और मिहां put कर देंगे, तो angle A भी निकलाएगा, angle B भी find हो जाएगा, angle C हो जाएगा, तो यह कैसे use होगा, यह angle sum property से use होगा, solve होगा कैसे, कि B no debt, चलो लिख देते हैं, we know that sum of all, चलो आप पूरा सब लिखी दू, all interior angles of a triangle is 180 degree, means angle A plus angle B plus angle C, इन तीनों angle का sum कितना आएगा, 180 degree, और A, B, C, equation first second third से put कर दो, A की value xy2, B की value xy3, और C की value xy6 है, यानि कि हमें क्या दे रखा है, हमें यह दे रखा है, x upon 2, plus x upon 3, plus x upon 6, इन तीनों की value, इसके एक वाल है, 182, 3, 6 का LCM ले लिजिए, क्या आएगा भी, 6 आजाएगा, यह तो आपको अच्छे से पता है, 6 आगे LCM, 2 का divide 6 में 3 times, 3 into x, 3x, 3 का divide 6 में 2 times, 2 into x, 2x, 6 का divide 6, 1 time, 1 into x, x, is 180, यह कितना होगा, 3x plus 2x, 5x, 5x और x, 6x, तो यह आया, 6x upon x is 180, x से, ओह, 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 यह 6, 7x लिख लिए, 6 है न, 6 से 6 केंसिल, 6 ही तो है, 6 से 6 केंसिल, तो value of x आ गई, 180, तो value of x 180 आ गई, तो इसकी value को, यहाँ, पुट कर दो, angle a, 180 upon 2, निकला है, 90 degree, यानिकी, यह भी right angle triangle था, तो चलिए, पुट कर दो हैं हैं न, तो देखो, angle a की value क्या हो गई, तो angle a is x upon 2, 180 upon 2, 2 से यह 90 times कैंसिल, तो angle a आगे 90 डिख लिख लिख, angle b कितना है, x upon 3, तो 180 upon 3, 3 से यह 60 times कैंसिल, angle b की value आ गई, 60 degree, and angle c, वो दिरखा मैं, x upon 6, तो 180 upon 6, 6 से यह कैंसिल हो गई 30 times, तो angle c is 30 degree, a 90 degree, b 60 degree, and angle c will be 30 degree, ओके, तो आज के वीडियो में हम इतने ही question करेंगे, question number 11 to 15, वो हम लोग next वीडियो में करेंगे, मुझे अम्मीद है, आपको यह question बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे, है न, अखोव interest भी आ रहा होगा, अगर आपको कोई problem है, कोई भी किसी question doubt है, तो वो आप लोग comment box में comment कर दिए, मैं कोई एक वीडियो में सारे solution को लिखके, students problem नाम से उसका title दूँआ, और वीडियो upload कर दूँआ, है न, अगर आप पहली बड़ चैनल पर आए हों, तो चैनल को subscribe करना ना भूलें, साथी साथ, bell icon को जरूब पूस कर लें, जिससे की इसके आगे का part में जब भी upload करूँआ, वो आपका miss नहीं होगा, उसका notification आपको मिल जाएगा, इससे पहले की आपको कोई भी question चाहिए, इससे पहले तके सारे एक के question हो रहे हैं, वो आप playlist में check कर सकते हैं, class 6, RS, Agrabal, Math नाम से playlist है, अगर NCRT की को problem हो, तो class 6, NCRT, Math नाम से playlist है, उसमें देख सकते हैं, ओके, साथे साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों को share करिए, फिर मिलते हैं नैस वीडियो में, thank you, have a nice day.